Good morning students. Today we will have our another lecture of theory of machine and today's topic which we will discuss is pivot and collar bearing. So let us start with the general aspects of pivot and collar bearing. So हम लोग आज पढ़ेंगे जैसा कि रोटेटिंग शाफ्ट जो होता है उसमें मेनली क्या होता है, एक्सियल थ्रस्ट होता है। ये कुछ पॉइंट्स है जो मैंने आप लोगों के लिए मार्क किया हुआ हूँ, जैसे कि प्रोपेलर शाफ्ट शिप में इस्तेमाल होता है, एप्लीकेशन जो है इसका शाफ्ट ऑफ स्टीम टर्बाइन में है, वर्टिकल मशीन शाफ्ट में है, ये सर्टेन एप्लीकेशन पार्ट है। दूसरा हम लोग जो बेयरिंग सर्फेसेस होता है वो किस प्रकार का होता है, या तो pivot होता है या फिर मेरा कॉलर होता है। The bearing surfaces placed at the end of a shaft to take the axial thrust are known as pivots. Pivot किसको बोलते हैं? जो बेयरिंग सरफेस होता है किसी भी शाफ्ट के एंड पे जो प्लेस किया जाता है जो कि एक्सियल थ्रस्ट को कंसिडर करता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पाइवट, pivot बोलते हैं। pivot इतना टाइप का होता है, जैसे कि ये हो गया आपका फ्लैट pivot, ये हो गया आपका कोनिकल pivot, ये हो गया ट्रंकेटेड pivot, ये हो गया सिंगल फ्लैट कॉलर, ये हो गया मल्टीपल फ्लैट कॉलर। तो ये सारा आपका अरेंजमेंट से किस प्रकार, जैसे फ्लैट तो इसका एंड शेप फ्लैट है, कोनिकल मतलब इसका एंड शेप जो है ये आपका फ्लैट है, ये आपका कोनिकल शेप का है, फिर ये आपका ट्रंकेटेड शेप का है, इस प्रकार से है। ये आपका है collar bearing है, जो सिंगल फ्लैट कॉलर है तो ये दोनों एंड ही उसका ओपन रहेगा। ये आपका मल्टीपल फ्लैट कॉलर है तो मल्टीपल टाइप्स का कॉलर्स लगा हुआ है, जैसे कि ये कॉलर है एक तो यहाँ पर मल्टीपल्स कॉलर लगा हुआ है। तो इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं, अलग-अलग टाइप का pivot के अकॉर्डिंग हम लोग उसको क्लासीफाई करते हैं। अब हम लोग जो होता है न्यू बेयरिंग, न्यू बेयरिंग क्या होता है आपका pressure over the rubbing surfaces is uniform distributed. अगर न्यू बेयरिंग होगा तो उसमें प्रेशर क्या होगा, रबिंग सर्फेसेस पे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा। बट बोलता है when the bearing becomes old, जब बेयरिंग आपका पुराना हो जाता है तब क्या होता है उसमें wear may be different at different radii and this causes to alter the distribution of pressure. तो जब भी आपका बेयरिंग पुराना हो जाता है तब क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट रेडियस पे अलग-अलग टाइप का प्रेशर का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, एंड which mainly क्या होता है डिफरेंट रेडियस होने के वजह से वो एक्चुअली जनरेट होता है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं what are the study for being assumption are. तो हम लोग को जो एज्यूम करते हैं बेयरिंग्स के बारे में उसके लिए दो केसेस एज्यूम करना पड़ता है। द सबसे पहला है the pressure is uniformly distributed throughout the bearing surface, सबसे पहला। The wear is uniform throughout the bearing surface दूसरा। तो मतलब हम लोग को दोनों ही चीज़ को कंसिडर करना पड़ेगा। सबसे पहला केस एक बार कंसिडर करना पड़ेगा, जो प्रेशर होगा वो क्या होगा थ्रू आउट द बेयरिंग क्या होगा आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा, और जो वेयर होगा वो भी यूनिफॉर्म रहेगा throughout the bearing surface. So हम लोग सबसे पहला पॉइंट पहले प्रेशर के बारे में हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग आज डिस्कस करेंगे वो है आपका फ्लैट pivot bearing के बारे में। सबसे पहला तो सबसे पहला ये आपका जनरल एक ओवरव्यू है किसका, फ्लैट pivot bearing का। आप देख सकते हैं इसका एंड सरफेस जो वो फ्लैट है, तो इस तरह से हम लोग इसको डिफाइन करते हैं। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं sliding friction along the surface of contact between the shaft and the bearing, उसी चीज़ के बारे में हम लोग अभी डेराइव करेंगे। तो हम लोग कुछ पॉइंट्स यहाँ पे दिए, जैसे कि डब्ल्यू क्या है, load transmitted over the bearing surface, ये जो बेयरिंग सरफेस पर जो लोड है वो क्या है, डब्ल्यू से डिनोट किया है। आर क्या है, रेडियस ऑफ बेयरिंग सरफेस है। पी क्या है, intensity of pressure per unit area of bearing surface between rubbing surfaces, and mu क्या है आपका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। ये सारा पॉइंट्स है। अब देख सकते हो ये रेडियस हो गया, ये डब्ल्यू हो गया, ये एक यूनिफॉर्म डी आर जो है ये एक हम लोग कंसिडर के लिए एलिमेंट्री सेक्शन जिसका आपका रेडियस जो है वो स्मॉल are है और जो आपका उसका एलिमेंट्री थिकनेस वो क्या है आपका डी आर है। तो ये हम लोग एलिमेंट्री सेक्शन एक बीच में हम लोग कंसिडर किए हैं। तो सबसे पहला केस क्या करेंगे हम लोग, कंसिडरिंग यूनिफॉर्म प्रेशर। तो जब हम लोग कंसिडर करेंगे यूनिफॉर्म प्रेशर पे, that means क्या होगा कि प्रेशर जो होगा वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा throughout the bearing surfaces. तो ये हम लोग कंसिडर किए when the pressure uniformly distributed over the bearing area, तब क्या होगा आपका प्रेशर का जो फॉर्मूला वो क्या होता है, force by area. That means यहाँ फोर्स मतलब क्या, लोड जो ऐड कर रहा है डब्ल्यू, और एरिया क्या हो जाएगा आपका पाई आर स्क्वायर। तो इसीलिए प्रेशर जो हो गया वो क्या हो गया, W by pi R square. अब considering ring of radii R and thickness D R of bearing area, जो हम अभी बोल रहे थे वो क्या है आपका, एक कंसिडर किया रिंग को जिसका रेडियस क्या है आर है और थिकनेस क्या है डी आर है। तो एरिया ऑफ बेयरिंग सरफेस जो है वो क्या हो जाएगा आपका two pi R into D R, ये एरिया हो गया। अब उस पर जो लोड निकालेंगे, सिंस वो एक छोटा सेक्शन है तो उस पर लोड क्या होगा, कंसिडर करते हैं डेल डब्ल्यू। डेल डब्ल्यू क्या हो जाएगा, pressure into area P into A, तो पी इंटू टू ए का वैल्यू पुट कर देंगे two pi R into D R. अब हम लोग जब फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस निकालेंगे तो फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, म्यू इंटू डब्ल्यू, तो म्यू इंटू डेल डब्ल्यू, तो म्यू इंटू डेल डब्ल्यू का वैल्यू क्या आया था, P into two pi R into D R, उसको पुट कर दे। इसको जब रीअरेंज किया तो मेरा वैल्यू कैसा आया, two pi mu P R into D R. तो ये मेरा निकला अभी फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस। अब हमको निकालना है क्या इस पर फ्रिक्शनल torque. तो फ्रिक्शनल torque जब हम लोग निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा आपका T R equals to F R into R, तो ये आपका दे देगा फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस इंटू रेडियस। तो आर को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरा इक्वेशन ऐसा बन जाएगा two pi mu P R square into D R. अब हमको टोटल अगर फ्रिक्शनल torque निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, इस इक्वेशन को इंटीग्रेट कर देंगे कहाँ से कहाँ के बीच, जीरो से आर के बीच, क्योंकि मेरा जो बड़ा रेडियस है वो क्या है, कैपिटल आर है, तो जीरो से कैपिटल आर के बीच में हम लोग इसको क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर देंगे। So integrating this equation within the limit from zero to R for the total frictional torque on the pivot bearing. तो उसको जब जीरो से आर करेंगे तो टू पाई म्यू पी क्या है मेरा कांस्टेंट है, तो वो आपका क्या हो गया, इंटीग्रेशन से बाहर आ गया। तो सिर्फ इंटीग्रेशन किसका होगा, आर स्क्वायर का। आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है मेरा, आर क्यू बाई थ्री। हम कल भी बताया था आप लोगों को, जो भी केसेस होता है X to the power N plus one by N plus one, वही वाला फॉर्मूला पुट कर दिए, तो ये आर क्यू बाई थ्री आ गया। अब क्या करेंगे, upper limit minus lower limit, तो लोअर लिमिट तो मेरा जीरो है, तो अल्टीमेटली क्या देगा, capital R cube by three. तो ये आपको क्या देगा, two by three into pi mu P into R cube. ये आपका इक्वेशन निकल गया किस चीज़ का, टोटल फ्रिक्शनल torque का। अब पी जो है वो क्या है मेरा प्रेशर है, प्रेशर का हम लोग का फॉर्मूला पहले ही निकाले थे W by pi R square, तो डब्ल्यू बाई पाई आर स्क्वायर को क्या करेंगे यहाँ पे हम लोग इनपुट कर देंगे। जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये आर क्यू और आर स्क्वायर में से एक आर बचेगा, तो अल्टीमेटली इक्वेशन मेरे को क्या देगा, two by three into mu W R. तो ये मेरा हो गया अल्टीमेटली इक्वेशन किस चीज़ का, ये हो गया। तो ये हो गया आपका two by three mu W R, ये हो गया आपका frictional torque while considering Uniform pressure, that means considering pressure throughout uniform pressure theory. Now जो आपका जो हो जाएगा वहाँ पर पावर, पावर क्या होता है, torque इनटू आपका angular velocity, this is torque T into omega. तो टू ओमेगा का value two pi N by sixty, ये पुट कर देंगे तो हम लोग क्या मिल जाएगा आपको, पावर भी मिल जाएगा। अब दूसरा जो कंसिडर केस है वो क्या है आपका, कंसिडरिंग यूनिफॉर्म वेयर। तो यूनिफॉर्म वेयर को जब हम लोग कंसिडर करेंगे तो we have already discussed that the rate of wear depends upon the intensity of pressure and the velocity of rubbing surfaces V. It is assumed that the rate of wear is proportional to the product of intensity of pressure and the velocity of rubbing surfaces, that is P into V. Since the velocity of rubbing surfaces increases with the distance from the axis of bearing, therefore for uniform wear P into R क्या हो जाएगा आपका, कांस्टेंट हो जाएगा, और P क्या हो जाएगा, C by R, that means constant by जो रेडियस है उसके इक्वल हो जाएगा। जब हम लोग इस पर लोड निकालेंगे तो लोड क्या हो जाएगा, डेल डब्ल्यू बराबर P into two pi R, again वही सेम फॉर्मूला, और यहाँ पे P के जगह पे क्या होगा, वहाँ पे जो फॉर्मूला था वहाँ चेंजेस हो जाएगा। तो P के जगह यहाँ क्या पुट करेंगे, C by R into two pi R into D R. तो ये आपका आर आर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये क्वेश्चन क्या मिलेगा मैंने कहा two pi C into D R. अब टोटल लोड निकालना होगा तो क्या करेंगे, इसको अगेन इंटीग्रेट करेंगे कहाँ से कहाँ के बीच में, जीरो से कैपिटल आर के बीच में। तो जीरो से कैपिटल आर के बीच में जब करेंगे तो टू पाई सी कांस्टेंट है बाहर आ गया, इंटीग्रेशन ऑफ डी आर क्या हो जाएगा, स्मॉल are. अब उसको जब हम लोग इंटीग्रेट करेंगे विद इन the limit zero से आर, तो मेरा वैल्यू क्या देगा, two pi C into R. S S C का वैल्यू क्या मिल जाएगा, W by two pi R. तो ये मेरा निकल गया कांस्टेंट का वैल्यू। अब हमको क्या निकालना है, फ्रिक्शनल torque. तो फ्रिक्शनल torque क्या हो जाएगा आपका, T R equals to two pi mu into P R square into D R. P का जगह पे सी बाई are put कर दिया तो ये मेरा इक्वेशन ऐसा दिया, two pi mu into C R into D R. तो फिर अब हम लोग टोटल फ्रिक्शन torque अगर निकालना है तो अगेन इसको इंटीग्रेट करेंगे कहाँ से कहाँ के बीच में, जीरो से लेके कैपिटल आर के बीच में। टू पाई म्यू से कांस्टेंट है, ये भी इंटीग्रेशन से बाहर हो गया। स्मॉल are का integration R square by two, वही formula x to the power n plus one by n plus one. फिर जब इसको हम लोग लिमिट पुट कर दिया तो क्या इक्वेशन बना, two pi mu C into R square by two, और ये अल्टीमेटली टू टू कैंसिल हो गया, तो ये मेरा इक्वेशन दिया pi mu mu C R square. C का वैल्यू हमको पता है W by two pi R, उसको पुट कर दिए तो ये इक्वेशन अल्टीमेटली मेरे को क्या दिया, one by two into mu W R. तो ये मेरा हो गया दो केस, सबसे पहला वाला केस हो गया यूनिफॉर्म प्रेशर कंसिडर करते हुए, और ये केस हो गया मेरा यूनिफॉर्म वेयर को कंसिडर करते हुए। तो ये मेरा ओवरऑल इक्वेशन हो गया आपका किसका, फ्लैट pivot का। जब हम लोग फ्लैट pivot हो जाएगा तब हम लोग ये वाला केस हम लोग कंसिडर करेंगे। ये एक न्यूमेरिकल है जो आप लोगों को सॉल्व करना है। एक क्वेश्चन दिया हुआ जैसे कि a vertical shaft 150 millimetre in diameter rotating at 100 RPM rest on a flat end four step bearing, मतलब फ्लैट ये pivot का केस है। The shaft carries a vertical load of 20 kilonewton, assuming uniform pressure distribution and coefficient of friction equal to 0.05.
Estimate power lost in friction. हम लोग को पावर लॉस निकालना, कंसिडर क्या करना, सिर्फ यूनिफॉर्म प्रेशर को लेकर। तो हम लोग को देखिए यहाँ से डी का जो वैल्यू वो 150 मीटर रेडियस निकल जाएगा 75 इससे इसको मीटर में चेंज कर दिए। एन का वैल्यू दिया हुआ है, ओमेगा का वैल्यू भी आपको यहाँ पे दिया हुआ है और ओमेगा का value two pi N by sixty से हम निकाल सकते हैं। डब्ल्यू का वैल्यू दिया हुआ है, म्यू का भी वैल्यू दिया हुआ है। आपको यूनिफॉर्म प्रेशर थ्योरी का कंसिडर को केस करना है और उसको कंसिडर करते हुए जो भी फॉर्मूला निकला है टी बराबर two by three into mu into R square by two वाला फॉर्मूला पुट करके आपको torque का वैल्यू निकालना। torque निकल जाएगा तो torque बराबर क्या होता है आपका, पावर बराबर torque इंटू ओमेगा वाला फॉर्मूला पुट करेंगे तो पावर निकल जाएगा। तो try to solve by your own using the case of uniform pressure theory and submit it to me in your assignment. So solve this numerical. अब हम लोग नेक्स्ट केस जो पढ़ेंगे वो हो जाएगा आपका collar bearing के बारे में। सो, ये सिनेरियो आपका किसका, फ्लैट collar bearing का। ये आपका उसका सिमेट्रिक सेटअप हो गया। ये है सिंगल collar bearing का है और ये है आपका मल्टीपल collar bearing का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आर वन है वो क्या है आपका एक्सटर्नल रेडियस है और are to जो है वो क्या है आपका इंटरनल रेडियस है। तो एरिया ऑफ बेयरिंग सरफेस क्या हो जाएगा, ए बराबर pi into R one square minus R two square, ये आपका एरिया निकल गया। अब हम लोग को सबसे पहले इसमें भी वही सेम प्रोसीजर अप्लाई करेंगे। सबसे पहला केस क्या होगा आपको, कंसिडरिंग यूनिफॉर्म प्रेशर थ्योरी। तो when the pressure is uniformly distributed over the bearing pressure surface then the intensity of pressure क्या हो जाएगा, अगेन प्रेशर बराबर डब्ल्यू बाई ए यानी कि लोड बाई एरिया। यहाँ पे एरिया का फार्मूला क्या हो जाएगा, pi into R one square minus R two square, तो उसको हम लोग यहाँ इनपुट कर दिए। दैट अब फ्रिक्शनल torque निकालना है तो फ्रिक्शनल torque क्या हो जाएगा आपका, अगेन उसमें भी हम लोग क्या करेंगे, एक एलिमेंट्री सेक्शन कंसिडर करेंगे, जैसा यहाँ पे किया हुआ आपका एक एलिमेंट्री सेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं उसको। यहाँ पे एलिमेंट्री सेक्शन है जिसका आपका रेडियस जो है वो स्मॉल are है और उसका थिकनेस जो है वो क्या है आपका डी आर है। तो उस एलिमेंट्री सेक्शन पे हम लोग जब उसका torque निकालेंगे तो उस एलिमेंट्री कंसिडर करते हैं तो क्या निकलेगा, टी आर बराबर two pi mu P R square to D R, जैसा हम लोग प्रीवियस केस में निकाले थे। अगेन टोटल torque निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको उसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। लेकिन प्रीवियस केस में जो मेरा लिमिट था वो क्या था, जीरो से कैपिटल आर, पर यहाँ पर जो मेरा लिमिट होगा वो क्या होगा आपका are to से लेके आर वन, क्योंकि are to जो है वो आपका इंटरनल रेडियस और आर वन जो है वो क्या आपका एक्सटर्नल रेडियस है। टू पाई म्यू पी जब हम लोग निकालेंगे इसमें तो two pi mu P constant है तो वो बाहर आ गया, तो यहाँ से आपका क्या होगा, सिर्फ आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन होगा, वो क्या देगा आर क्यू बाई थ्री। तो आर क्यू बाई थ्री यहाँ पे आर थ्री हो गया, लेकिन ये आपका क्या देगा, ये आर क्यू बाई थ्री ये आपका वैल्यू होगा। तो आर क्यू बाई जब थ्री निकला तो अब जिसमें लिमिट पुट करेंगे तो upper limit minus lower limit, तो ये क्या देगा two pi mu P R one cube minus R two cube by three, ये आपका वैल्यू दे दिया टोटल फ्रिक्शनल torque. अब पी का वैल्यू इसमें हम लोग पुट कर देंगे, तो पी का वैल्यू पुट करने पे क्या आएगा, W by pi R one square minus R two square, जो पी का वैल्यू है उसको यहाँ पे पुट कर दिया, और जब पुट करने पे सॉल्व करने पे मेरा इक्वेशन ऐसा आया two by three mu W R one cube minus R T cube by R one square minus R two square. तो ये हो गया आपका torque.
While considering uniform pressure. अब हम लोग torque निकालेंगे कब, कंसिडरिंग यूनिफॉर्म वेयर। तो यूनिफॉर्म वेयर को कंसिडर करते हैं जब torque को निकालेंगे तो उस टाइम मेरा क्या हो जाएगा, डेल डब्ल्यू का वैल्यू क्या हो जाएगा, P R into two pi R into D R, और पी का क्या हो जाएगा, सी बाई आर हो जाएगा। बस वही एक डिफरेंस होगा। और इसको सॉल्व करने पे क्या देगा, two pi C into D R. अब अगर हम लोग को सी का वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, डेल डब्ल्यू को इंटीग्रेट करना पड़ेगा कहाँ से कहाँ के बीच में, are to से आर वन के बीच में। तो are to से आर वन के बीच में जब हम लोग इंटीग्रेट करेंगे तो क्या देगा, two pi C R D R का इंटीग्रेशन are और within the limit R two to R one, two pi C R one minus R two, ये आपको दे दिया जब हम लोग लिमिट को पुट कर दिए तब। अब जब सी का वैल्यू क्या होगा तो डब्ल्यू से ये नीचे डिवाइड हो जाएगा, W by two pi R one minus R two. अब अगेन हमको सेम प्रोसेस अप्लाई करना है, क्या निकालेंगे, फ्रिक्शनल torque. तो फ्रिक्शनल torque का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, two mu into del W into R, क्योंकि वो आपका वही है, क्या होता है उसमें, force into frictional force into आपका रेडियस। तो म्यू इंटू डेल डब्ल्यू हो गया फ्रिक्शनल फोर्स, और आर क्या हो गया आपका परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो torque का फॉर्मूला के लिए यूज किया गया। तो mu into two pi C D R into R, तो ये आपको अल्टीमेटली सॉल्व करने पे two pi mu C into R into D R आ रहा है। अब हम लोग इसको अगेन टोटल torque निकालने के लिए आर वन are to से आर वन के बीच में इंटीग्रेट करेंगे, तो आर का इंटीग्रेशन ये बाकी सारा कांस्टेंट बाहर आ गया, आर का integration R square by two within the limit R two to R one. जब लिमिट को पुट किया तो वैल्यू मेरे को ये दिया, जब उसको हम लोग सॉल्व आउट किया तो मेरा ये वैल्यू निकला। अगेन सी का वैल्यू क्या निकला था मेरा, ये वैल्यू निकला था, तो इसको यहाँ पर ला के पुट कर देंगे। जब यहाँ पुट कर देंगे तो वो वैल्यू देगा pi mu W by two pi R one minus R two, और ये क्या देगा R one square minus R. तो इसको सॉल्व करने पे मेरा ये वैल्यू आएगा one by two into mu W into R one plus R two. तो ये आपका कंसिडर वैल्यू हो गया किस केस को लेके, जब हम लोग यूनिफॉर्म वेयर को कंसिडर करेंगे। तो सेम हम लोग जैसा फ्लैट के लिए किए थे कंसिडरिंग पहला यूनिफॉर्म प्रेशर और नेक्स्ट यूनिफॉर्म वेयर, ऐसा भी collar bearing के लिए भी वैसे ही हम लोग को सॉल्व करना। पहले फ्लैट आपका considering uniform pressure and uniform wear next. अब हम लोग एक प्रॉब्लम है जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, जिसको आप लोगों को फिर से सॉल्व करना है। बस बेसिक्स उसको मैं समझा देता हूँ कैसे आप लोगों को। न्यूमेरिकल ये है आपका कि a thrust shaft of a ship has six collars of 600 millimetre external diameter. यहाँ पर आपको सिक्स कॉलर दिया हुआ है जिसका एक्सटर्नल डायमीटर 600 मिलीमीटर है और ये आपका collar bearing का केस है, and 300 millimetre internal diameter. The total thrust from the propeller is 100 kilo newton. If the coefficient of friction is 0.12 and the speed of engine is 90 RPM, find the power absorbed in friction at the thrust block assuming uniform pressure and uniform wear. यानी कि दोनों ही केस को आपको एज्यूम करते हुए आपको पावर को निकालना है, कितना पावर एब्जॉर्ब्ड हो रहा है इसमें। आपको एन का वैल्यू दिया हुआ है, स्मॉल एन का वैल्यू, स्मॉल एन का वैल्यू दिया हुआ है आपको सिक्स है, डायमीटर दिया हुआ है आपको तो रेडियस निकल जाएगा, डायमीटर आपका एक्सटर्नल डायमीटर इंटरनल डायमीटर दोनों ही दिया हुआ है, तो दोनों का इंटरनल और एक्सटर्नल रेडियस निकल जाएगा। डब्ल्यू का वैल्यू दिया हुआ है, म्यू का वैल्यू दिया हुआ है, कैपिटल एन का वैल्यू दिया हुआ है, तो ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा two pi N by sixty. ये आपका फॉर्मूला पुट कर दीजिएगा। और आपको दोनों ही केस के लिए जस्ट अभी हम फॉर्मूला निकाल के आप लोगों को बताएँ कि torque का जो फॉर्मूला है और पावर का फॉर्मूला क्या होता है, torque इंटू ओमेगा। दोनों ही फॉर्मूला आप लोगों को पता है, कंसिडरिंग यूनिफॉर्म वेयर और यूनिफॉर्म आपका प्रेशर, दोनों ही केस पे आप लोग फॉर्मूला निकालोगे और आंसर को वेरी करोगे, ये आपका आंसर आएगा। तो दोनों ही आप लोगों को दोनों ही केस पे एक एक न्यूमेरिकल दे, दोनों ही न्यूमेरिकल को आप लोगों को आज सॉल्व करके सबमिट करना है, ठीक है। So thank you for today's class, thank you for your attention. आप लोग ये वाला पूरा स्टडी कीजिए और दोनों न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कीजिए। अगर कोई डाउट आता है तो मुझे पूछिए, मैं आपको वो क्लियर कर दूंगा नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you.